हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, अगर आप एंड्रॉयड गेम को पीसी में खेलते हैं तो हो सकता है आपके सामने जो भी एमुलेटर आप यूज करते होंगे, जैसे कि मैं Bluestacks यूज करता हूं, इसको ओपन करते हैं ना तो ओपन करते समय एक प्रॉब्लम आता है। यहाँ पर से हम लोग ओपन कर सकते हैं या फिर डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, लेकिन ये ओपन नहीं होता है। एक बार ट्राई किया, ओपन नहीं हुआ, कुछ भी नहीं आया, ठीक है, जैसा दिख रहा है वैसे ही दिखाई देगा, थोड़ा सा बस प्रोसेसिंग होता है। उसके बाद दूसरा तीसरा जितना बार भी ओपन करिए ओपन ही नहीं होता है। या फिर हम लोग इसमें जो भी गेम खेलते हैं उसका शॉर्टकट भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो इसको भी हम ओपन करने का कोशिश करेंगे। तो इसको ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो यही ओपन होता है, ठीक है। तो बात एक ही है, इसको ओपन करो या फिर इसको ओपन करो। अगर ओपनिंग का प्रॉब्लम आ रहा है तो ये छोटा सा वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, तुरंत के तुरंत आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपके पीसी में एमुलेटर को ओपन करते समय ओपनिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि यहाँ पर क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं या फिर इसमें से भी ओपन कर सकते हैं। तो जैसे इसको मैं क्लिक करके ओपन करता हूँ, डबल क्लिक किया, ओपन नहीं हुआ। मेरे में अभी हो जा रहा है क्योंकि प्रॉब्लम मेरे में इसका सॉल्व हो चुका है। लेकिन मान लीजिए आप क्लिक किए उसके बाद भी आपके में ओपन नहीं हुआ, सिर्फ प्रोसेसिंग दिखाई देगा, ठीक है। तो वैसे सिचुएशन में जब आप इसको ओपन करने का फर्स्ट टाइम या फिर दो तीन बार आप ट्राई कर लेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है, अगर ओपन नहीं होता, यहाँ पर नीचे में टास्क बार दिखाई देता है, इसमें आपको राइट क्लिक करना है। माउस से राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टास्क मैनेजर करके एक ऑप्शन आपके सामने आएगा, इसमें हम लोग को जाना रहता है। इसमें जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको Bluestacks का फर्स्ट लेटर टाइप करना है, मतलब कि बी। बी टाइप करेंगे तो बी से जितना भी रहेगा ये नेविगेट ऑटोमेटिक, ये देखिए बी से जितना है इसमें ऑटोमेटिक नेविगेट करते जा रहा है। तो सभी के सभी को आपको क्लोज करते जाना है। इसका ओपन नहीं होने का प्रॉब्लम यही है कि ये बहुत सारा ओपन हो जा रहता है और इसी कारण से ये अटक चुका होता है, तो इसको हम लोग को क्लोज करना पड़ेगा। तो Bluestacks सर्विस है फर्स्ट, इसी को हम लोग को राइट क्लिक करना है इसमें आकर, और उसके बाद एंड टास्क कर लेना है। इसी तरीके से जितने भी Bluestacks से रिलेटेड आपको दिखाई देगा सभी को आपको राइट क्लिक करना है, एंड टास्क करना है। यहाँ पर देखिए Bluestacks सर्विस है, एंड टास्क करना है। अब उसके बाद यहाँ पर Bluestacks करके थ्री लिखा हुआ है, इसको भी हम लोग को राइट क्लिक करना है और यहाँ पर एंड टास्क इसको भी हम लोग को कर देना है। तो ऐसे में हमारा जितना भी Bluestacks का सर्विस रनिंग है बैकग्राउंड पे, जिसके कारण से ओपन नहीं हो पा रहा है, वो सभी के सभी क्लोज हो जाएगा। अब और आपको देख लेना है जितना भी यहाँ पर और भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये लोगों से मैं पहचान रहा हूँ, यहाँ पर नाम नहीं लिखा था, तो इन सभी को भी आपको एंड टास्क एक एक बार कर देना है। अब मेरे में Bluestacks से रिलेटेड कुछ भी नहीं बचा है शायद, यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। तो बहुत सारा देखिए दोस्तों, बहुत सारा ओपन है, आपके में भी ऐसे ही ओपन होगा, इसी कारण से ये अटक रहा है, ठीक है। तो सभी को आपको एंड टास्क करना है, बस यही आपका काम है। और ये आप किसी गेम को क्लिक करके Bluestacks को ओपन करें या फिर Bluestacks के आइकॉन को क्लिक करके ओपन करें, दोनों में ही आपको सेम काम करना है। और उसके बाद आपको अपने पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिएगा और उसके बाद इसको ओपन करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट टाइम में ही ओपन हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपके सामने नहीं आएगा। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, यहीं पर आपको टास्क बार में फिर से राइट क्लिक करना है, टास्क मैनेजर में जाना है अब यहाँ पर स्टार्टअप का एक ऑप्शन दिखाई देता है, इसमें जाना है और इसमें आएंगे तो Bluestacks सर्विस करके एक सर्विस यहाँ पर ऐड हुआ रहेगा। ये इनेबल रहता है स्टार्टअप, ठीक है। जब भी स्टार्ट करेंगे अपने pc को ये ऑटोमेटिकली, अ, बैकग्राउंड पे रनिंग हो जाता है। तो इसको हम लोग को यहाँ पर से डिसेबल करना पड़ेगा। इससे आपको प्रॉब्लम कुछ भी नहीं आएगा, बस फर्स्ट टाइम ओपन किया करोगे तो थोड़ा सा लोडिंग में टाइम लगेगा, बाकी इससे आपका जो स्टक वाला प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है। तो इसको याद से आपको डिसेबल कर देना है। उसके बाद बाकी जो बताया हूँ उन सबको आपको अप्लाई करना है और उसके बाद आपके में आराम से ओपन हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। सो I hope दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे यार वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ। अभी के लिए सभी को बाय बाय।